जय हिंद, bajrangistudypoint में आपका स्वागत है। जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके हैं कि इस वीडियो में हम लोग विश्व की प्रमुख पर्वतमालाओं की बात करेंगे कि वर्ल्ड में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट Mountainranges हैं, इन सब की चर्चा करेंगे। देखिए, वैसे तो हर देश में लगभग कोई ना कोई माउंटेन रेंज है, लेकिन हमें सबकी बात नहीं करनी है। जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जो परीक्षा में पूछे जाने वाले हैं, हम सिर्फ उन्हीं की यहाँ पर बात करेंगे। और ये वीडियो हर उस एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है जिसमें जीएस पूछी जाती है या जिसमें ज्योग्राफी पूछी जाती है, क्योंकि जीएस में ज्योग्राफी का एक बहुत बड़ा रोल है और उसमें ज्योग्राफी में Mountainranges भी एक अच्छा खासा टॉपिक है। तो इस वीडियो में हम लोग सभी इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज की बात करेंगे और उन माउंटेन रेंज में कौन-कौन सी हाईएस्ट पीक है इसकी भी बात करेंगे, और उसके बाद सभी माउंटेन रेंज को और उसकी पीक को मैप पे भी लोकेट करेंगे, फिजिकल मैप पे। तो पहले थोड़ा फैक्ट जान लें, फिर मैप पे भी देखते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, एक शब्द है माउंटेन रेंज और एक शब्द होता है पीक। इन दोनों में क्या फ़र्क होता है? देखिए, माउंटेन रेंज का मतलब होता है जहां पर बहुत सारी पर्वत श्रृंखलाएं होंगी, यानी एक दो दो चार पर्वत एक साथ चल रहे होंगे, उन्हें माउंटेन रेंज बोला जाता है। और पीक का मतलब कोई माउंटेन रेंज है, यानी पाँच छः या आठ दस पर्वत हैं, वहाँ पर जो सबसे ऊंचा पॉइंट होगा उसे पीक बोला जाता है, उसे शिखर बोला जाता है। तो पर्वतमाला अलग हो गया, पर्वतमाला में बहुत सारे पर्वत होंगे, लेकिन शिखर क्या होगा? शिखर उस पर्वतमालाओं पे एक हाईएस्ट पॉइंट होगा, उसे हम लोग पीक बोलेंगे या, या उसे ही शिखर बोलते हैं। तो सबसे पहले ये क्लियर करिए कि माउंटेन रेंज और पीक में क्या डिफरेंस होता है। तो माउंटेन रेंज में बहुत सारी माउंटेन लगी होती हैं एक साथ, और पीक उसी माउंटेन रेंज पे कोई हाईएस्ट पॉइंट, भाई कुछ ना कुछ तो हाईएस्ट होगा ही, कुछ ना कुछ सबसे ऊंचा होगा, तो उसी सबसे ऊंचे पॉइंट को पीक बोलते हैं। और दुनिया में जो सबसे प्रसिद्ध पर्वतमाला है या पर्वत श्रृंखला है वो है हिमालय। हिमालय में कोई एक पर्वत नहीं, इसमें हजारों पर्वत की एक सीरीज है, उसी को हिमालय माउंटेन रेंज बोला जाता है। और ये कहाँ पड़ता है? ये एशिया में पड़ता है। इंडिया, नेपाल और चाइना के बॉर्डर्स पे ये गुजरता हुआ हमें दिखाई देता है। इसको हम लोग मैप पे भी लोकेट करेंगे। और हिमालय में भी बहुत सारी Mountainranges हैं, जैसे काराकोरम हो गया, काराकोरम रेंज, लद्दाख रेंज या कैलाश रेंज, आपने कैलाश का भी नाम सुना होगा। तो ये सब रेंज हैं वहाँ पे। और हिमालय का ही एक्सटेंडेड पार्ट है हिंदुकुश माउंटेन, जो कि पाकिस्तान में या अफगानिस्तान में लाई करता है। और हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है या पीक पॉइंट कौन सी है? तो हिमालय की सबसे ऊंची या विश्व की सबसे ऊंची पॉइंट है माउंट everest. माउंट everest दुनिया का सबसे ऊंचा पॉइंट है और वो हिमालय पे स्थित है। तो इस तरह दुनिया का सबसे ऊंचा पॉइंट और हिमालय का सबसे ऊंचा पॉइंट है माउंट everest, जिसकी हाइट है आठ हज़ार आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर यानी लगभग आठ पॉइंट आठ किलोमीटर ऊपर है माउंट everest की चोटी। तो माउंट everest विश्व का सबसे ऊंचा पॉइंट है या शिखर बिंदु सबसे ऊंचा है जो कि हिमालय में स्थित है। हिमालय कहाँ है? एशिया में। और हिमालय की एक खास बात और है कि हिमालय विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। ऊंची क्यों है? क्योंकि सबसे ऊंची चोटी है यहाँ पर। और यहीं पर केटू है, माउंट केटू यानी जिसे गॉडविन ऑस्टिन भी बोला जाता है। गॉडविन ऑस्टिन ये दूसरी सबसे ऊंची चोटी है माउंट everest के बाद। ये कहाँ है? हिमालय में। तो यानी हिमालय सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है विश्व की। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर माउंट everest, केटू, गॉडविन ऑस्टिन जैसी यहाँ पर चोटियाँ हैं। इसीलिए अगर क्वेश्चन बनता है कि सबसे ऊंची पर्वत माला कौन सी है दुनिया में, तो वो है हिमालय। और सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो वो है माउंट everest. फिर आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं andes. जिस तरह हिमालय सबसे ऊंची पर्वतमाला है, उसी तरह andes सबसे लंबी पर्वतमाला है। देखिए ऊंचाई तो हो गया एक, मतलब ऊंची होती है, ये सबसे ऊंची है, और एक हो गया सबसे लंबी, तो andes सबसे लंबी पर्वतमाला है। यहाँ पर मैं साइड में लिख दे रहा हूँ कि हिमालय सबसे हाईएस्ट माउंटेन रेंज है, ऊंचा, और andes सबसे लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है। और andes कहाँ पे है? साउथ अमेरिका महाद्वीप में है। और andes लगभग साउथ अमेरिका के जो भी लेफ्ट बॉर्डर के जितने भी देश हैं उन सभी से गुजरती है, इसीलिए इस, ये सबसे लंबी पर्वतमाला भी है। और यहाँ पर andes पर्वतमाला में सबसे ऊंची जो चोटी है उसका नाम है माउंट अकोंकागुआ। अकोंकागुआ ये है माउंट अकोंकागुआ, साउथ अमेरिका में andes पर सबसे ऊंची चोटी है और इसकी हाइट है 6960 मीटर, यानी ये लगभग 7 किलोमीटर है। और माउंट everest लगभग 9 किलोमीटर, क्योंकि 8848 मीटर है तो ये लगभग 9 किलोमीटर और ये लगभग 7 किलोमीटर की है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सबसे ऊंची क्यों है। और andes सबसे लंबी है। यहाँ की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एकोंकागुआ, जिसकी हाइट है 6960 मीटर। और आपने टिटिकाका झील का नाम सुना होगा, तो लेक टिटिकाका इसी माउंटेन रेंज पर स्थित है। जैसे नैनीताल उत्तराखंड के हिमालयों में स्थित है, उसी तरह जो टिटिकाका झील है वो andes में ही स्थित है, andes के माउंटेन रेंज में ही स्थित है। और andes कहाँ है? साउथ अमेरिका में। फिर आगे बढ़ते हैं तीसरी इंपॉर्टेंट रेंज rocky. rocky की सबसे खास बात क्या है? ये सबसे चौड़ी यानी वाइडेस्ट, तो ये सबसे वाइडेस्ट माउंटेन रेंज है। अच्छा, आप तीनों में फ़र्क क्या होता है कि हाईएस्ट, लॉन्गेस्ट और वाइडेस्ट। तो इधर देखिए, जैसे एक ये माउंटेन रेंज चली जा रही है, ये everest है, ये हाईएस्ट हो गई, ठीक है, यानी यहाँ पर बहुत सारी माउंटेन रेंज। और ये जा रही andes, ये सबसे लॉन्गेस्ट है, ये लंबी, इसकी दूरी ज़्यादा है। और अब आती है rocky की बारी, जैसे यहाँ से ये यहाँ से इतना फैला हुआ, तो ये वाइडेस्ट यानी ये सबसे चौड़ी है। तो सबसे ऊंची है हिमालय, सबसे लंबी है andes और सबसे चौड़ी है rocky. rocky कहाँ पर है? नॉर्थ अमेरिका में, उत्तरी अमेरिका में।
अब अगर rocky सबसे चौड़ी है तो यहाँ पर भी कोई हाईएस्ट पीक होगी या नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट की भी सबसे ऊंची पीक होगी। तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, यहाँ पर सबसे ऊंची पीक है माउंट मैकिनले। माउंट मैकिनले ये है माउंट मैकिनले। इसकी हाइट है छः हज़ार एक सौ चौरानवे मीटर, यानी ये लगभग छः किलोमीटर ऊंची है और ये लगभग सात किलोमीटर ऊंची है। तो इस तरह हमने तीन फैक्ट कवर किए। हिमालय सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है विश्व की, andes सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है विश्व में, और rocky सबसे वाइडेस्ट या चौड़ी पर्वत श्रृंखला है विश्व में। और अगर कॉन्टिनेंट वाइज पूछा जाए तो एशिया की सबसे ऊंची पीक है माउंट everest, साउथ अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एकोंकागुआ, नॉर्थ अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी है माउंट मैकिनले। अच्छा, mountainranges की खास बात क्या होती है? तो इनकी खास बात ये होती है कि देखिए ये काफ़ी हाइट पर होते हैं, तो हाइट पर होने की वजह से यहाँ पर बहुत सारे ग्लेशियर बनते हैं जिन्हें हिमनद बोला जाता है, और उन्हीं ग्लेशियर से नदी का निर्माण होता है। जैसे हिमालय से बहुत सारी नदियाँ निकलती हैं, चाहे इंदस हो, रावी, ब्यास, सतलज, ब्रह्मपुत्र, ये सभी जितनी नदियाँ हैं वो हिमालय से ही निकलती हैं। उसी तरह andes से भी बहुत सारी नदियाँ निकलती हैं और उसी तरह rocky से भी बहुत सारी नदियाँ निकलती हैं, क्योंकि यहाँ पर बड़े-बड़े ग्लेशियर होते हैं और जब ग्लेशियर पिघलते हैं तो वो नदी का रूप लेके पत्थरों को काटते हुए आगे बढ़ जाते हैं। फिर नेक्स्ट बात करते हैं atlas माउंटेन की, माउंटेन रेंज की। तो atlas माउंटेन रेंज कहाँ है? अफ्रीका में। आपने atlas नाम की बुक भी सुनी होगी जो कि मैप से रिलेटेड है, तो ये वही वाला atlas है। तो atlas कहाँ पे है? ये अफ्रीका के नॉर्थ वाले पार्ट में है, यानी ऊपर। देखिए अफ्रीका काफ़ी बड़ा है, जैसे ये, ये अपना हो गया, ये अफ्रीका है, तो यहाँ पर atlas पाई जाती है, atlas माउंटेन रेंज, और ये अफ्रीका की इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज है। लेकिन जो अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है वो यहाँ पर है, माउंट किलिमंजारो, और ये कहाँ पर है? ये तंजानिया देश में स्थित है। माउंट किलिमंजारो ये तंजानिया में स्थित है। चलिए मैं इसके सामने यहाँ लिख दे रहा हूँ। तो ये है atlas, अफ्रीका की सबसे इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज। लेकिन अफ्रीका में सबसे ऊंची जो चोटी है वो माउंट किलिमंजारो है, हाइट है पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे मीटर, और ये कहाँ पर? ये एक देश में स्थित है जिस देश का नाम है तंजानिया। तो तंजानिया देश में अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है किलिमंजारो। तो atlas के बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं Appalachian mountain. Appalachian mountain range भी नॉर्थ अमेरिका में है, लेकिन ये उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं जितनी rocky है, क्योंकि rocky सबसे वाइडेस्ट है और नॉर्थ अमेरिका में दो ही माउंटेन रेंज सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तो rocky है और एक है एपलेशियन। फिक्र ना करें, अभी हम इन सबको मैप पे लोकेट करेंगे। तो एपलेशियन भी नॉर्थ अमेरिका में है, काफ़ी इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज है। फिर आगे आप बढ़ते हैं छठी पे, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ये ऑस्ट्रेलिया में लोकेटेड है और ये ओशनिया महाद्वीप की सबसे बड़ी माउंटेन रेंज है। ओशनिया महाद्वीप की सबसे बड़ी माउंटेन रेंज है गेट ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में। और यहाँ पर जो सबसे ऊंची चोटी है वो है माउंट वो है माउंट कोसियस्को। ये ऑस्ट्रेलिया या ओशनिया कॉन्टिनेंट की सबसे ऊंची चोटी है और यहाँ की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? Great dividing range. और माउंट कोसियस्को की हाइट क्या है? तो वो है 2228 मीटर। यानी आप everest को कोसियस्को से कंपेयर कर सकते हैं, कहाँ ये 8848, कहाँ ये 2228 मीटर। फिर आगे बढ़ते हैं एल्प्स माउंटेन। तो एल्प्स माउंटेन रेंज यूरोप में है और Alps mountain range Switzerland, Austria, Hungary इन सब देशों में स्थित है। तो एल्प्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज है। फिर एल्प्स के बाद यूराल पर्वत की बात कर लें, यूराल माउंटेन रेंज ये यूरोप और एशिया को डिवाइड करती है, यानी यूराल का आधा भाग तो यूरोप में है और आधा भाग एशिया में है, इसीलिए ये यूरोप और एशिया में बॉर्डर बनाती है। यहाँ पर जैसे ये है यूराल पर्वत। अब इन सबको मैप में देखेंगे तो एल्प्स और यूरोप, यूराल दोनों यूरोप में हैं। फिर आगे बढ़ते हैं स्कैंडिनेवियन माउंटेन। तो स्कैंडिनेवियन माउंटेन जो है वो स्पेशली तीन देशों में है। कहाँ पर? नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड, इन तीनों देशों में है स्कैंडिनेवियन माउंटेन और इसीलिए इन तीनों कंट्रीज़ को स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ भी बोला जाता है। तो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं? नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड। क्यों? क्योंकि वहाँ पर स्कैंडिनेवियन माउंटेन स्थित है। अच्छा, अब आप कहेंगे कि आपने यूरोप की तो हाईएस्ट पीक बताई ही नहीं, तो उसी का नंबर अब नेक्स्ट है Caucasus mountain. Caucasus mountain range ये यूरोप और एशिया दोनों में स्थित है, यानी ये डिवाइड करती है यूरोप और एशिया को। और इसी कॉकेशस माउंटेन पर माउंट एल्ब्रस नाम की एक चोटी है, माउंट एल्ब्रस, जिसकी हाइट है 5642 मीटर और ये यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है। देखिए यूरोप में ये चारों माउंटेन रेंज इंपॉर्टेंट है। एल्प्स भी आपने नाम सुना होगा, यूराल, स्कैंडिनेवियन और कॉकेशस। कॉकेशस तो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर माउंट एल्ब्रस है, यूरोप की सबसे ऊंची चोटी। तो ये तो हो गया mountainranges के बारे में। अब आइए इनको मैप पे लोकेट करते हैं। सबसे पहले से स्टार्ट करते हैं हिमालय। ये देखिए आपको यहाँ पर हिमालय दिख रहा होगा, इंडिया और चाइना के बॉर्डर पर, यहाँ नेपाल भी है और हिमालय काफ़ी लंबी माउंटेन रेंज है। ये अफगानिस्तान, पाकिस्तान, हिंदुस्तान यानी इंडिया, नेपाल, भूटान, म्यांमार, इन सबको क्रॉस करती हुई फिर यहाँ से मुड़ जाती है और नीचे बे ऑफ बंगाल में आ जाती है। तो ये है हिमालय, विश्व की सबसे लंबी माउंटेन रेंज। फिर ये देखिए, ये है andes माउंटेन रेंज। ये यहाँ से इसके वेस्ट कोस्ट से स्टार्ट हो गई और ये पूरे कॉन्टिनेंट तक लगभग ये देखिए नीचे जाती है, इसीलिए andes सबसे लंबी माउंटेन रेंज है। और यहीं पर जो ये चोटी है माउंट एकोंकागुआ, ये देखिए ये सबसे ऊंची चोटी है। और यहीं पर ये देखिए ये लेक टिटिकाका है, तो यहाँ पर इसी के बीच में स्थित है टिटिकाका झील। फिर आगे बढ़ते हैं rocky की तरफ। ये है नॉर्थ अमेरिका। तो नॉर्थ अमेरिका में ये आपको rocky माउंटेन दिख रहा होगा, ये है rocky माउंटेन, ये सबसे चौड़ी माउंटेन रेंज है।
और जो माउंट मैकिनले है, ये देखिए, ये है माउंट मैकिनले, यहाँ की सबसे ऊंची चोटी, नॉर्थ अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी। फिर नेक्स्ट atlas की बात कर लें जो अफ्रीका में है, तो ये देखिए, ये आपके सामने अफ्रीका का मैप है और मैंने बताया था नॉ नॉ नॉर्थ में है, तो ये देखिए, ये atlas आपको दिख रहा होगा नॉर्थ में। नॉर्थ, इसको नॉर्थ वेस्ट भी आप बोल सकते हैं, ये यूरोप से एकदम बॉर्डर बना रहा है, ये स्टेट ऑफ जिब्राल्टर से यूरोप से अलग हो रहा है। तो ये है atlas माउंटेन और यहाँ की अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है ये माउंट किलिमंजारो है और यहीं पर तंजानिया देश स्थित है। तो तंजानिया देश में माउंट किलिमंजारो सबसे ऊंची चोटी अफ्रीका की स्थित है। और हमने एप्लेशियन की बात की थी, तो ये देखिए नॉर्थ अमेरिका में ये एप्लेशियन माउंटेन भी है। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं जितना rocky है, लेकिन ये भी काफ़ी ठीक ठाक इंपॉर्टेंट है, इससे एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। और एप्लेशियन माउंटेन पूरी तरह अमेरिका और कनाडा में स्थित है। फिर आगे बात करते हैं ग्रेट डिवाइडिंग रेंज की। तो ये देखिए, ये है पूरा ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ ईस्ट में, सॉरी साउथ ईस्ट में ये है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। और ग्रेट डिवाइडिंग रेंज में यहाँ पर एक चोटी है माउंट कोसियस्को और यही ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी है। फिर इसके बाद चलिए यूरोप में एंट्री करते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहली माउंटेन रेंज है यूरोप में एल्प्स। ये देखिए यहाँ पर स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया, हंगरी, इन सब देशों में है एल्प्स माउंटेन रेंज। फिर हमने URAL पर्वत की बात की थी, तो ये देखिए ये है URAL पर्वत, इधर यूरोप है और उधर ईस्ट में एशिया है, तो इसीलिए ये एशिया और यूरोप का बॉर्डर का काम करता है। ये देखिए यूरोल, URAL माउंटेन लिखा है यहाँ पे। और फिर नेक्स्ट था स्कैंडिनेवियन माउंटेन, ये देखिए, और यहीं पर नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड तीनों देश स्थित हैं, इसीलिए इन्हें स्कैंडिनेवियन कंट्रीज बोला जाता है। और फिर सबसे लास्ट में है ये देखिए कॉकेशस माउंटेन, ये ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच में कॉकेशस माउंटेन, और इसी कॉकेशस माउंटेन पर है ये माउंट एल्ब्रस, जो कि यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है। तो इस तरह हमने सभी इंपॉर्टेंट माउंटेन रेंज को उनके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ और मैप में भी लोकेट कर लिया है, और इन सब के साथ जो रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हो सकती थी वो मैंने आप सभी के साथ शेयर कर दी है। तो अगर प्रयास अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी ही इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके हमें बताइएगा, और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं आप इसे भी कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।